Hello students, welcome back to my channel. तो आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन्थ का what is democracy and why democracy, ठीक है। तो ये जो टर्म यहाँ पे लिखी हुई है democracy, इससे आपको क्या समझ आ रहा है? Democracy से हम क्या समझते हैं? Democracy हमारे इंडिया में भी फॉलो होती है। सो democracy का मतलब होता है, सिंपली उसकी एक डेफिनेशन है कि it is a form of government in which rulers are elected by people. जिस तरह से हमारे यहाँ रूलर्स को हम खुद इलेक्ट करते हैं, हम खुद वोट डालते हैं तब चल के वो इलेक्ट होते हैं, हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करते हैं करते हैं। तो ये जो डेफिनेशन है ये सिंपली हमको ये बताती है कि democracy को सेपरेट करती है और गवर्नमेंट की और फॉर्म से, मतलब डेमोक्रेटिक को नॉन डेमोक्रेटिक से, ठीक है। जैसे आर्मी रूलर्स हैं म्यांमार के, तो वो डायरेक्टली इलेक्ट नहीं होते लोगों के द्वारा, बल्कि वो जो आर्मी कंट्रोल पे हो, कंट्रोल में होती है वही उस कंट्री के रूलर्स बन जाते हैं। तो इसमें लोगों का कोई डिसीजन नहीं होता है ना। जैसे नेपाल में भी मोनार्की चलती है, या सऊदी अरेबिया में क्या है, वहाँ पर भी लोग चूज़ नहीं कर पाते, जो रिच फैमिली से, जो रॉयल फैमिली से है वही जो है वहाँ पे रूल करता है सऊदी अरेबिया में। सो ये जो सिंपल डेफिनेशन है, this is not adequate. ये हमें ये रिमाइंड कराती है कि democracy क्या होती है। Democracy का मतलब होता है जब हम लोग रूल करते हैं, democracy is people's rule. But अगर हम इस डेफिनेशन को यूज़ करें एक अनथिंकिंग मैनर, तो हम यहीं पे ख़त्म कर देंगे। हर गवर्नमेंट जो है वो democracy करती है, मतलब इलेक्शन सभी गवर्नमेंट करती है। पर हम अपने चैप्टर फोर में ये पढ़ेंगे कि हर गवर्नमेंट जो है वो डेमो, उसको democracy कहलाना या democracy प्रिटेंड करना, इन दोनों के बीच में बहुत फ़र्क है। ओके, सो यही है। और नेक्स्ट हमारा अब democracy के बारे में अगर हम बात करें, फीचर्स क्या-क्या होते हैं democracy के, तो सिंपल डेफिनेशन है, democracy is a form of government जहाँ पे जो रूलर्स हैं वो लोग इलेक्ट करते हैं उनको, हमारे थ्रू वो रूल करते हैं। तो वो रूलर्स कौन हैं, जो वो ऑफिशियल्स जो हैं जो इलेक्ट होते हैं, कौन से ऑफिशियल्स इलेक्ट होते हैं गवर्नमेंट के लिए, एंड कौन से डिसीजंस लिए जाते हैं नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल्स democracy में, कौन से ले, तो किस तरह के इलेक्शन जो है डेमोक्रेटिक इलेक्शन में होते हैं, या क्या कंडीशंस फुलफिल करती हैं कि इलेक्शन जो है डेमोक्रेटिक हो रहा है, या कौन लोग होते हैं जो रूलर्स को इलेक्ट करते हैं एज रूलर्स। सो हाँ, फाइनली कौन सी गवर्नमेंट, किस तरह की गवर्नमेंट है democracy, तो इन सब के बारे में हम यहाँ पे जानने वाले हैं। जैसे कि इसमें बताया कि major decisions by elected leader, elected जो लीडर्स थे उन्होंने क्या-क्या मेजर डिसीजंस लिए थे। जैसे पाकिस्तान में जनरल परवेज़ मुशर्रफ जिनका रूल था, उनका एक पूरा मिलिट्री कूप था अक्टूबर 1999, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उन्होंने क्या किया, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड जो, जो डेमोक्रेटिकली जो इलेक्टेड गवर्नमेंट थी इलेक्ट करी हुई, उसको तो उन्होंने हटा दिया, ख़त्म कर दिया और अपने आप को चीफ बना दिया कंट्री का। उसके बाद उन्होंने अपना डेजिग्नेशन चेंज कर दिया प्रेसिडेंट से। 2002 में उन्होंने एक रेफरेंडम डाला और कंट्री ने उनको 5 ईयर का एक्सटेंशन दे दिया। तो पाकिस्तानी मीडिया, ह्यूमन राइट्स और।